नमस्कार दोस्तों, आज हम एक नए प्रॉब्लम के साथ आए हुए हैं। यहाँ पे ये कोई नया प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि यहाँ पे कुछ लोगों का ऐसा मेरे पे कमेंट आ रहा था कि आखिर जो हमारा फ्रिज है वो ये साइड से, फ्रिज के दाहिने साइड से और बाएँ साइड से जो है वो ज़्यादा गर्म क्यों हो रहा है। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में जानने वाले हैं कि आखिर अगर जो फ्रिज के दोनों साइड आपका गर्म हो रहा है, ओवर हीट हो रहा है, ज़्यादा गर्म हो रहा है, तो आप उसको कैसे कंट्रोल कर सकते हैं। सबसे पहले मैं बता दूं, अगर जो आपका कोई भी कंपनी का फ्रिज हो, एलजी, सैमसंग, वर्लपूल, गोदरेज, कोई भी कंपनी का फ्रिज हो, अगर जो आपके फ्रिज के पीछे कुछ इस तरीके का जाली लगा है, यहाँ पे देखिए ये कंडेंसर हम बोलते हैं, अगर जो कुछ इस तरीके का जाली लगा है तो आपका जो साइड का जो है ये पतरा जो है, साइड का फ्रिज का दीवार जो है वो कम गर्म होगा। अगर जो आपका यहाँ पे साइड का पतरा और पीछे जो है कंडेंसर नहीं लगा है तो यहाँ पे ज़्यादा गर्म होता है, लेकिन ओवर हीट नहीं होना चाहिए। उसके भी कई रीजंस होते हैं। पहले मैं इसके कुछ गाइडलाइन से जो आपको बता दूं, जो एलजी की तरफ से, यहाँ पे एलजी का फ्रिज है, एलजी की तरफ से जो इसमें गाइडलाइंस दिए हुए हैं मैं उसकी बात करने वाला हूं, क्योंकि हर फ्रिज में आप देखेंगे तो ये गाइडलाइन जरूर दिया होगा। देखिए यहाँ पे लिखा है फ्रिज की साइड गर्म हो सकती है, ये कोई खराबी नहीं है। इसको आप खराबी ना समझे, क्योंकि यहाँ पे जो है ये मॉइस्चर को रोकने के लिए डिजाइन किया गया है। आप समझे, अगर जो बारिश का सीजन आता है कभी-कभी तो यहाँ पे जो साइड का ये दीवार है और साइड का ये दीवार जो यहाँ पे दोनों साइड का है और ऊपर जो है हमारे मॉइस्चर आने लगता है। जैसे यहाँ पे हमारा कूलिंग होता है फ्रिज के अंदर, यहाँ पे देखिए जब यहाँ पे हमारा कूलिंग होने लगता है तो यहाँ पे जो है हमारा इसमें ऊपर जो है बर्फ आने ओ मतलब थोड़ा थोड़ा मॉइस्चर आने लगता है, जिसकी वजह से ऊपरी परत हमारा सड़ने लगती है। तो इसलिए सड़े ना, इसके हिसाब से डिजाइन किया होता है कि आपका जो साइड गर्म होगी तो इसमें मॉइस्चर नहीं पकड़ेगा। अगर जो, चलिए ठीक है मान लिया, अगर जो ये ये आपका कंडेंसर है, कंडेंसर आपका नहीं दिया हुआ है, कंडेंसर अगर जो आपका नहीं दिया हुआ है तो यहाँ पे जो साइड की ये जो दीवारें हैं फ्रिज की, ये ओवर हीट ओवर हीट नहीं होती है लेकिन गर्म होती है। अगर जो ये बहुत ज़्यादा हीट हो रही है, मतलब आप इसको टच करें तो ऐसा लगे कि ये जल रहा है, तो उस सिचुएशन में आप क्या कर सकती हैं। सबसे पहले हम हमको बता देते हैं, अगर जो वो सिचुएशन आपके पास आ रहा है उस सिचुएशन में आपको क्या करना चाहिए। सबसे पहले यहाँ पे देखिए, हमको फ्रिज का जो पीछे का एरिया है इसका हमको डिस्टेंस देखना चाहिए। देखिए हमारे पास कितना डिस्टेंस है, हमारे पास यहाँ पे 6 इंच का डिस्टेंस है, हमने 7 इंच का डिस्टेंस इस फ्रिज में रखा है। अगर जो आपका पीछे का जो एरिया है, पीछे का दीवार से जो यहाँ पे देखिए फ्रिज, ये मेरा फ्रिज है और यहाँ पे ये मेरा दीवार है, अगर इसके बीच के एरिया का जो छः इंच से ऊपर आप रखते हैं तो फ्रिज का ओवरहीट होने का चांस बहुत ज़्यादा कम है। अगर जो आपका फिर भी ओवरहीट हो रहा है तो कभी-कभी देखिएगा किचन के ये साइड भी और किचन के ये साइड भी दीवार रहता है। अगर जो आपका दीवार से आप थोड़ा-थोड़ा दूर रखेंगे तो ये जो हीटिंग है आपका कम हो सकता है। तो ये वीडियो में मैं आपको बता दिया कि अगर जो आपका फ्रिज दीवार से सटा हुआ है तो आप उसको दूर रख सकते हैं। ये आपके फ्रिज की कोई गड़बड़ी नहीं है, क्योंकि ये जो फ्रिज का ये साइड गर्म होता है ये होगा, क्योंकि अगर जो ये गर्म नहीं होगा तो आपके फ्रिज अंदर से ठंडा नहीं होगा। तो दोस्तों देखिए, ये कोई फॉल्ट आप ना समझें। अगर जो आपको कोई इस चीज़ से लेकर परेशानी है तो मेरे कमेंट में आप जरूर बताइएगा, मैं उसका जरूर सोल्यूशन आपको बताऊंगा। तो यहाँ पे देखिए हमने आपको बता दिया कि अगर जो आपका फ्रिज गर्म हो रहा है तो आपको क्या करना है। तो देखिए वीडियो मैं इधर ही समाप्त कर रहा हूं, क्योंकि ये वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा, कोई मतलब नहीं रहेगा। जो मेन पार्ट था मैं आपको बता दिया। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर जो वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करिएगा। दोस्तों आपकी एक सब्सक्राइब और लाइक की बटन से हमको काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए ये पोर्शन आपका गर्म होता है, तो इसके लिए बेफिक्र रहिएगा।